दोस्तों आज की इस Video में मैं आपको आपका cibil score 300, 350, 400, 500, 550 या 600 कहीं पर भी आ चुका है और आपका cibil score इंप्रूव नहीं हो रहा है और जब भी आप लोन के लिए अप्लाई करते हैं आपको लोन नहीं मिलता है, आपकी जो एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट हो जाती है और रिजेक्ट होने के साथ साथ आपके सिबिल पर बहुत ज़्यादा इंक्वायरी लग चुकी है। अब आप परेशान है कि आपका cibil score कैसे इंप्रूव हो और आप कहीं भी किसी भी कंपनी से लोन के लिए कैसे अप्लाई करें। तो आज की इस Video में मैं आपको एक ऐसा गोल्डन तरीका बताने वाला हूं जहां पर आप एक मिनट के अंदर अपने cibil score को बढ़ा सकते हैं। और यहां पर आप देखेंगे दोस्तों आपका cibil score 300, 350 कहीं पर भी है। मैं आपको ये कहूंगा कि भाई आपने किसी लोन कंपनी से लोन का सेटलमेंट किया है या लोन आपने डिफॉल्ट कर दिया और उसके बावजूद आपका cibil score नहीं बढ़ रहा है, तो ऐसे वो लोग जिन्होंने डिफॉल्ट कर रखा है, ठीक है, या सेटलमेंट कर रखा है, वो चाहते हैं कि उनको फिर से दोबारा लोन मिल जाए। तो आज की इस Video में मैं आपको एक ऐसा सीक्रेट तरीका बताने वाला हूं, एक ऐसा गोल्डन तरीका बताने वाला हूं जो कि आज तक आपको पता नहीं होगा, जहां पर आप अपने cibil score को इंप्रूव करेंगे। और इस cibil score को इंप्रूव करने के लिए आपको ना तो शॉपिंग करने की जरूरत है और ना ही कोई लोन लेने की जरूरत है। आप यूट्यूब पर बहुत सारी Video देख चुके होंगे जहां पर बताया जाता है कि भाई आप किसी लोन ऐप से लोन लेंगे तभी आपका जो सिबिल है वो इंप्रूव होगा, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों। आज मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जहां पर आपको किसी कंपनी से लोन लेने की जरूरत नहीं है अपने cibil score को बढ़ाने के लिए। ऐसे ही आपको कोई भी शॉपिंग करने की जरूरत नहीं है किसी भी कंपनी पर जाने के लिए, क्योंकि आपने देखा होगा जब हम ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं फ्लिपकार्ट, अमेजॉन, मिंत्रा वगैरह पर, तो यहाँ से भी हमारा cibil score इंप्रूव होता है। पर दोस्तों अगर आपका cibil score इंप्रूव करने के लिए हम कहीं पर लोन की बात करते हैं तो लोन तो आपको मिलता नहीं है। भाई लोन आपको मिलेगा तो सिक्योर लोन मिलेगा, और अगर आपके पास पहले से ही इतना पैसा है तो आपको लोन लेने की जरूरत क्या है। तो दिक्कत ये होती है कि भाई हमारे पास पैसा भी नहीं है, फाइनेंशियल नीड है हमें, और हमें लोन की ज़रूरत है और हमारा cibil score ख़राब हो गया। अब हम हाथ पैर तो खूब मार रहे हैं पर हमें लोन नहीं मिल रहा है, हमारा cibil score डाउन हो चुका है। तो आज के इस Video में नो शॉपिंग नो लोन, ठीक है, इसके बावजूद एक मिनट के अंदर अपना cibil score कैसे बढ़ाते हैं लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूं। उससे पहले दोस्तों आप यहां पर देख लें, मैं आपको कुछ तरीका दिखा देता हूं। तो यहां पर मैं आपको दिखाऊंगा अपना cibil score चेक करने के लिए, ठीक है, आपको गूगल प्ले स्टोर पर जाना है और वन स्कोर नाम की एक एप्लीकेशन देखने को मिलेगी, यहां पर आपके सामने है। इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे, अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, पैन कार्ड नंबर डालेंगे और इस ऐप को जो है ओपन कर लेंगे। अब दोस्तों मैं सबसे पहले अपना ही डिटेल आपको दिखा देता हूं और गारंटी आपका जो cibil score है वो मेरे तरह खूब धनाधन रहेगा, मतलब मस्त रहेगा। मस्त का मतलब है कि आपका cibil score हमेशा 700 से ऊपर ही रहेगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो, मैं दोनों तरीके आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर आपको मेरा नाम देखने को मिल जाएगा और नीचे देखेंगे दोस्तों तो मेरा जो cibil score है ना वो सात सौ सड़सठ है, सेवन सिक्स सेवन आज की तारीख में दोस्तों मेरा cibil score है। और अगर बात करेंगे एक्सपीरियन की तो 804 देखने को मिलेगा। अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं, मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा और क्लिक करने के बाद मैं आपको एक बहुत बड़ी चीज़ यहाँ पर दिखा रहा हूँ। नीचे आप देखेंगे दोस्तों तो अब बताया गया है कि भाई यहाँ पर दोस्तों मेरे जो लोन है ना वो अभी भी पाँच एक्टिव हैं, देख रहे हो यहाँ पर पाँच एक्टिव हैं। और यहाँ पर दोस्तों मैं ऑलरेडी एक साल के अंदर इक्यावन बार लोन ले चुका हूँ। अब ये इक्यावन बार लोन कैसे लिया है, मैंने 51 लोन कैसे लिए हैं और 51 लोन लेने के बाद मैंने ये क्लोज कर दिए, उसके बावजूद मेरे 5 लोन जो है वो एक्टिव हैं।
तो भाई फाइव लोन मेरे एक्टिव चल रहे हैं, फिफ्टी वन मैंने क्लोज कर दिए। ये मेरे को कैसे मिले भाई? बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिन्होंने एक लोन ले लिया उसके बाद ही सिबिल स्कोर जो है खराब हो जाता है, पर ऐसा नहीं है। देखो मैं आपको बताऊं, मैं आपको छोटे मोटे लोन अप्लाई करके बहुत सारे दिखाता हूं। कुछ तो वो लोन है और एक वो सीक्रेट तरीका जो मैं किसी को नहीं बताता, आज की इस वीडियो में पहली बार मैं आपको बताने वाला हूं। एक ऐसा सीक्रेट तरीका जहां पर मैं अपने सिबिल स्कोर को बढ़ाता हूं और यहां पर दोस्तों रिकॉर्ड रहता है। अब मैं आपको एक चीज़ और दिखा देता हूँ, मैं बैक करता हूँ। बैक करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे ना दोस्तों, मेरे सिबिल पर कितनी इंक्वायरी लगी हुई है। आप देख रहे हो दोस्तों नो इंक्वायरी है, नो। मैं इसको ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों देख रहे हो मेरे सिबिल पर यहाँ पर दोस्तों आठ इंक्वायरी तो अभी की मौजूद है इस समय, और एक पहले लगी थी, ठीक है, तो वो हट गई। टोटल नो इंक्वायरी है, तो आठ इंक्वायरी अभी भी देखने को मिलेगी। और यहाँ पर है टू मैनी क्रेडिट इंक्वायरी, भाई इससे भी हमारा सिबिल स्कोर खराब होता है और इन इंक्वायरी की वजह से भी हमें लोन नहीं मिलता है। पर उसके बावजूद मुझे लोन कैसे मिल जाता है, मैं आपको रोज नई नई वीडियो देता हूं जहां पर मैं लोन अप्लाई करके दिखाता हूं, लाइव प्रूफ लोन अप्लाई करके दिखाता हूं, लोन हमें मिलता है तो वो कैसे मिलता है इतनी इंक्वायरी होने के बावजूद। तो यही तरीका मैं आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आपका सिबिल स्कोर कितना भी खराब क्यों ना हो, ठीक है। सबसे पहले लाइव प्रूफ मैंने आपको दिखा दिया, अपना सिबिल कितना भी खराब क्यों ना हो गया हो, किसी भी कंडीशन में क्यों ना हो गया हो। आज एक ऐसा सीक्रेट के बारे में जानेंगे जो आज तक यूट्यूब पर किसी ने आपको बताई ही नहीं है। पहली बार इसी यूट्यूब चैनल पर आप देखेंगे और एक मिनट के अंदर आपका सिबिल स्कोर क्रिएट हो जाएगा, एक मिनट के अंदर आपका सिबिल स्कोर बढ़ जाएगा। तो चलें दोस्तों यहाँ पर हम वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, हमारे देश के अंदर हमारे सिबिल स्कोर को, ठीक है, मेंटेन करने का जो काम है दोस्तों वो इन चार कंपनी का है। एक है ट्रांस यूनियन जिसे हम सिबिल के नाम से जानते हैं, दूसरी है एक्सपीरियन जो कि आपको यहां पर देखने को मिलेगी, थर्ड है इक्विफैक्स यहां पर देखने को मिलेगी, फोर्थ कंपनी है सी आर आई हाई मार्क, ठीक है, यहां पर आपको देखने को मिलेगी। ये चार ऐसी कंपनी है जो कि हमारे सिबिल को, ठीक है, मेंटेन करती हैं। और सबसे बड़ी कंपनी दोस्तों है ट्रांस यूनियन, इसके बारे में बताऊंगा। तो सबसे पहले देख लें, ऐसे वो लोग जिनका सिबिल स्कोर 300 से लेकर 500 के बीच है, वेरी पुअर है भाई, इससे बैड, इससे खराब सिबिल किसी का नहीं होता। अगर आपका सिबिल स्कोर 500 से नीचे आ गया तो बिल्कुल घटिया है, इस कंडीशन में आपको कोई नहीं पूछेगा। तो जिन लोगों का सिबिल स्कोर 300, 400, 500 के आसपास है उनकी तो हम प्रायोरिटी है। मैं गारंटी देता हूं कि भाई 300 सिबिल भी आपका है ना, और बहुत सारी ज़्यादा इंक्वायरी लग चुकी हैं, आपने लोन को डिफॉल्ट कर दिया, उसके बावजूद दोस्तों आप एक मिनट के अंदर अपने सिबिल स्कोर को बढ़ा सकते हो। तो यहाँ पर हम बात करेंगे 501 से लेकर 650 के बीच का जो सिबिल स्कोर है उसको पुअर माना जाता है। ऐसे ही छह सौ इक्यावन से 750 का एवरेज है, सात सौ इक्यावन से लेकर 850 का गुड है, जो कि मैंने आपको दिखाया। मेरा जो है सात सौ सड़सठ सिबिल स्कोर है, जो कि मेरा जो है दोस्तों यहाँ पर गुड में आता है। पर दोस्तों इसके साथ साथ हम अपने सिबिल स्कोर को आठ सौ इक्यावन से लेकर 900 तक भी ले जा सकते हैं, जो कि एक्सीलेंट होता है। जो मैं आपको तरीका बताऊंगा उस तरीके को फॉलो करोगे हमारा यही सिबिल स्कोर बनेगा। अब यहाँ पर देख लें, सबसे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये जो चारों कंपनी है, अगर हम सिबिल की बात करेंगे 2000 में दोस्तों ये जो कंपनी है हमारे देश के अंदर आई थी, और हमारे देश के अंदर 2000 से ही सिबिल मेंटेन होता है।
उसके बाद दोस्तों तीन कंपनी, एक सीआरआईएफ, एक एक्सपीरियन, दूसरी इक्विफैक्स, ये आरबीआई द्वारा इनको जो लाइसेंस मिला वो 2010 में मिला था, ठीक है। और इसके साथ साथ मैं एक बात और बता दूं, आपके दिमाग में ये भी होगा कि यार एक मिनट के अंदर cibil score कैसे बन जाता है। तो मैं आपको बता दूं cibil score आपका एक मिनट में ही बन जाता है, पर आपको cibil score की जो डिटेल देखने को मिलती है वो मिलती है 30 से लेकर 45 दिन के अंदर, ठीक है। मतलब आप अपने cibil score को 30 से 45 दिन के अंदर चेक कर पाएंगे, पर cibil score आप एक मिनट में बढ़ा लेंगे। पर दोस्तों क्योंकि ये जो कंपनी है ये आपके cibil score की जो रिपोर्ट है उसको, ठीक है, तैयार करने में 30 से लेकर 45 दिन का समय लेती है, तो जो टाइम लगता है दोस्तों वो इन कंपनियों के द्वारा लगता है। आपका सिबिल तो आप एक मिनट में बना सकते हो, ठीक है। और चेक करने की बात करेंगे तो भाई आपका जो cibil score है वो चेक भी आपका 30 से 45 दिन के बाद ही होगा, ठीक है। वो कैसे होगा तो सबसे पहले सुन लें। मान लो जो मैं आपको सीक्रेट तरीका बता रहा हूं, वहां पर अभी आपने एक मिनट के अंदर, ठीक है, अपने cibil score को बढ़ा दिया, इंप्रूव कर दिया। उसके अगले 30 दिन के अंदर, ठीक है, आप क्या करेंगे दोस्तों, ठीक है, यहां पर जिस तरीके से आपने यहां पर अपना cibil score बढ़ाया है तो 30 दिन के बाद आपकी जो रिपोर्ट है ना दोस्तों, ये रिपोर्ट जाएगी इन चार कंपनियों के पास, सिबिल, सीआरआईएफ, एक्सपीरियन या इक्विफैक्स, इनमें से किसी के पास भी रिपोर्ट जाएगी। अब ये जो है दोस्तों यहाँ पर, ठीक है, 10 से लेकर 12 दिन का समय ले लेते हैं क्योंकि इनके पास भी ट्रैफिक होता है। और उसके बाद आप मान लो कि मान लो 10 दिन ही मान लो, 10 दिन मान लो, 5 दिन मान लो, तो 30 दिन के बाद यानी कि 5 दिन और लगा लो, 35 दिन के अंदर हो सकता है आपके पास ये रिपोर्ट आ जाए। अभी इस रिपोर्ट को आप कहाँ चेक करेंगे, तो जैसे कि मैंने आपको बताया मोबाइल की एप्लीकेशन है, आप गूगल प्ले स्टोर पर जाएंगे और आप वहां पर जाकर जो है वन स्कोर नाम की एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे, आपका cibil score चेक हो जाएगा, ठीक है। तो वही ये मैंने आपको डिटेल बता दिया कि 30 से लेकर 45 दिन के अंदर आप चेक कर सकते हो, cibil score एक मिनट में बढ़ा सकते हो। अब यहाँ पर आप देखो cibil score बढ़ाने के लिए जो तरीका है ना दोस्तों वो मैं आपको बताता हूँ। जो तरीका मैं यूज करता हूँ, मैं कितने भी लोन ले लूँ, ठीक है, आपने कितने भी लोन लिए, आपने डिफॉल्ट कर दिया, किसी ने भी डिफॉल्ट कर दिया, अब cibil score बढ़ाने के लिए कोई भी आपको जो है दोस्तों शॉपिंग करने की जरूरत नहीं है, कोई भी लोन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है, किसी भी लोन कंपनी के पास जाने की जरूरत नहीं है। मैं आपको एक गोल्डन तरीका बताने वाला हूं। तो सबसे पहले आप यहां पर देख लें, जो cibil score हमारा बढ़ेगा वो यहां से बढ़ेगा। यहां पर आपको देखने को मिलेगी एक एप्लीकेशन जो कि है जियो एप्लीकेशन, देख रहे हो ये जियो ऐप है दोस्तों, मैंने ओपन कर दिया। अब हम जियो ऐप से ही अपने cibil score को बढ़ाएंगे, ठीक है। कैसे बढ़ेगा, अब यहां पर देखो, यहां पर हम cibil score को बढ़ाने के लिए ना अपने मोबाइल को रिचार्ज करेंगे, ठीक है। तो यहां पर अभी आपको देखने को मिलेगा, यहां पर मेरा मोबाइल नंबर है, नीचे आपको देखने को मिलेगा कि भाई मेरा जो प्लान है वो दो दिन के अंदर जी एक्सपायर हो रहा है, जो कि मैं दो सौ निन्यानवे रुपये का रिचार्ज करता हूँ। यहाँ पर आपको देखने को मिल गया। अब मैं इस पर क्लिक करूंगा, जैसे क्लिक किया मेरे सामने मेरा प्लान आ गया। अब यहाँ पर देखने को मिलेगा एक्सपायरिंग, अब मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा, ठीक है, प्लान पर क्लिक किया। क्लिक करने के बाद दोस्तों मेरे सामने ये वाला आ गया। अब दो सौ निन्यानवे रुपये का रिचार्ज मैं करके अपने cibil score को बढ़ाऊंगा। अब देखो मैं आपको बता दूं, यहां पर मैंने क्यों कहा कि नो लोन, हम कोई लोन नहीं ले रहे।
कोई हम शॉपिंग नहीं कर रहे, ठीक है, उसके बावजूद हमारा cibil score कैसे बढ़ रहा है, अपने मोबाइल को रिचार्ज करके। तो आप अपने घर में अपना मोबाइल तो रिचार्ज करते हैं, अपने परिवार वालों का भी रिचार्ज करते होंगे। तो अगर एक महीने के अंदर, ठीक है, आपने अपना मोबाइल रिचार्ज कर लिया, और चाहे आप दस रुपये का रिचार्ज करो अपने मोबाइल को, मैं ये नहीं कह रहा कि दो सौ निन्यानवे का रिचार्ज करना है, आप अपने मोबाइल को एक रुपये का रिचार्ज करो, दो रुपये से रिचार्ज करो, तीन सौ तीन रुपये से रिचार्ज करो, सौ से रिचार्ज करो, दो सौ निन्यानवे से रिचार्ज करो, किसी भी अमाउंट से आप अपने मोबाइल को रिचार्ज कर रहे हो, आपका cibil score हंड्रेड परसेंट बढ़ेगा। अब देखो, मैं आपको पहले एक तरीका और बता दूं, बहुत से लोग ये सोच रहे होंगे कि अगर हम दस रुपये का रिचार्ज करेंगे तो क्या हमारा cibil score ज़्यादा बढ़ेगा, या हम एक लाख रुपये का रिचार्ज करेंगे तो cibil score ज़्यादा बढ़ेगा। देखो, आप एक रुपये का रिचार्ज करो या आप एक लाख रुपये का रिचार्ज करो, जो हमारा cibil score बढ़ता है ना, वो कुछ पॉइंटों में बढ़ता है, मतलब तीस पॉइंट, चालीस पॉइंट, पचास पॉइंट, इस तरीके से बढ़ता है। तो भाई आप जितने मर्जी का रिचार्ज कर लो, एक रुपये से लेकर एक लाख रुपए तक का भी रिचार्ज करोगे ना, तो पॉइंटों में ही बढ़ेगा, एक रुपए में भी उतना ही बढ़ेगा और एक लाख में भी उतना ही सिबिल आपका बढ़ेगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि कम या ज़्यादा आपका cibil score बढ़ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं रिचार्ज करके दिखाता हूँ, दिखाता हूँ, मैं रिचार्ज पर क्लिक करूँगा, ठीक है, अपने रिचार्ज प्लान को सिलेक्ट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक प्लान ले लिया जो कि तीन सौ उनचास रुपये का है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने ये प्लान ले लिया। उसके बाद दोस्तों मैं थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करूंगा और स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों थोड़ा सा नीचे आऊंगा। अब यहाँ पर cibil score को बढ़ाने के लिए जो है अपने cibil score को यहाँ पर इंक्रीज करने के लिए, बढ़ाने के लिए, अब यहाँ पर जब आप रिचार्ज करेंगे तो आपको काफ़ी सावधानी बरतनी है, क्योंकि यहीं से आपका जो cibil score है उसको बढ़ाया जाता है। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे, अब यहाँ पर दोस्तों कुछ ऑप्शन देखने को मिलते हैं। यहाँ पर दोस्तों एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, ठीक है, कि भाई आप जो है यहाँ पर जियो फाइनेंस से यूपीआई कर सकते हो, फ़ोन पे से, से जो है पेमेंट कर सकते हो, पेटीएम से पेमेंट कर सकते हो। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिलेंगे। क्रेडिट पे से आप पेमेंट कर सकते हो, वॉलेट से आप पेमेंट कर सकते हो, नेट बैंकिंग से आप पेमेंट कर सकते हो। आपको यहाँ पर इनमें से किसी से भी पेमेंट नहीं करना है। पेमेंट जो करना है दोस्तों वो आपको करना है, यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा क्रेडिट डेबिट कार्ड, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कार्ड नंबर, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे पास दोस्तों यहाँ पर जो है ना एक कार्ड है जो कि SBM बैंक का है, ये देख रहे हो SBM बैंक का क्रेडिट कार्ड है। अब इस क्रेडिट कार्ड से हम क्या करने वाले हैं, अपने मोबाइल का रिचार्ज करने वाले हैं। तो इसके पीछे कुछ नंबर हैं, वो नंबर मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। उसके बाद एक्सपायरी डेट डालूंगा, सीवीवी नंबर डालूंगा, नेम ऑफ the card, मेरे कार्ड का क्या नाम है वो कार्ड का नाम डालूंगा, और उसके बाद ये डिटेल मैं डाल देता हूँ। उसके बाद रिचार्ज करके दिखाता हूँ। उसके बाद कार्ड मैंने यहाँ पर ऐड कर लिया, हमारा कार्ड यहाँ पर आ चुका है। अब दोस्तों हमारे कार्ड से लिंक जो भी फ़ोन नंबर है उस पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी यहाँ पर डालूंगा, वेरीफाई प्रोसीड पर क्लिक करूंगा और उसके बाद आप देखेंगे दोस्तों हमारा जो रिचार्ज है वो सक्सेसफुली हो चुका है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा recharge on the three forty nine is successfully. और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दोस्तों हमारा जो प्लान है, ठीक है, वो अब जो है एक्सटेंड हो चुका है, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर मैं मैसेज भी दिखा देता हूँ, यहाँ पर जो है हमारा रिचार्ज हुआ है। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं दोस्तों, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा SBM bank की तरफ से मैसेज आ चुका है कि हमने जो है जियो का रिचार्ज किया है, यहाँ पर देखने को मिलेगा, और थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ का रिचार्ज किया है। तो यहाँ पर आप देख लो, अब ये तीन सौ उनचास रुपये का जो रिचार्ज करा है, ये मनी हमारी जो डिडक्ट हुई है दोस्तों, ये इस क्रेडिट कार्ड से हुई है। और क्रेडिट काम का, क्रेडिट कार्ड का काम होता है हमारे cibil score को इंप्रूव करना, हमारे cibil score को बढ़ाना। अब दोस्तों 30 से लेकर 45 दिन के बाद, ठीक है, हमें जो है इसकी रिपेमेंट करनी है। और जैसे ही, ठीक है, हम इसकी रिपेमेंट करेंगे, एक महीने के बाद हमारा इसका जो है बिल बनेगा। आज हमने रिचार्ज किया है, इसकी पेमेंट कब करेंगे? अभी तो दोस्तों ये क्रेडिट में है ना, इस क्रेडिट कार्ड से हमने पेमेंट की है। अब हमें इस तीन सौ उनचास रुपये की जो पेमेंट करनी है अपने बैंक से, वो कब करेंगे? वो करेंगे एक महीने के बाद। एक महीने के बाद जैसे हम पेमेंट करेंगे, उसके पाँच सात दिन के बाद हमारा जो cibil score है वो 300 350 कहीं पर भी है, वो इंप्रूव हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड से हमारा जो cibil score है वो इंप्रूव होता है। अब मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ स्टेटमेंट, और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी तीन सौ उनचास रुपये की जो मैंने पेमेंट की है दोस्तों, वो यहाँ पर आप देख लें, साफ साफ यहाँ पर मेंशन है कि तीन सौ उनचास रुपये की जो है पेमेंट हम कर चुके हैं, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो जो भी हमने पेमेंट की है, ठीक है, वो यहाँ पर शो हो जाएगी। तो ये मैंने आपको दिखा दिया। अब यहाँ पर जो हमारी लिमिट है वो चार हज़ार एक सौ इक्यावन है। थोड़ा सा नीचे देखेंगे तो ये आपको लिमिट भी देखने को मिल जाएगी। तो इस तरीके से हमने पेमेंट कर दी। अब देखो, हमने अपना जो यहाँ पर दोस्तों cibil score इंप्रूव किया है, वो किससे किया है? वो किया है भाई यहाँ पर हमने cibil score improve credit card की मदद से। अब ये जो क्रेडिट कार्ड है ये किसका बनेगा और कैसे बनेगा, तो इस क्रेडिट कार्ड का डायरेक्ट लिंक आपको मिलेगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में। तो मैं आपको पहले ही बता दूं, जिन लोगों का cibil score 700 या 700 से ज़्यादा होता है उनको अनसिक्योर क्रेडिट कार्ड मिल जाता है। किसी भी कंपनी का अनसिक्योर क्रेडिट कार्ड वो अप्लाई कर सकते हैं। अगर उनकी इनकम पच्चीस तीस हज़ार रुपये है, वो सैलरीड हैं या सेल्फ एम्प्लॉय हैं, महीने में पच्चीस तीस हज़ार वो कमा लेते हैं, ठीक है, और इसके साथ साथ उनका cibil score 700 प्लस है, तो उनको बहुत सारे क्रेडिट कार्ड ऑफर हो जाते हैं। पर ऐसे वो लोग, ठीक है, जैसे कि कोई स्टूडेंट हो गया, हाउस वाइफ है, सेल्फ एम्प्लॉय है कोई, या ऐसा कोई व्यक्ति जैसा किसान वगैरह हो गए, ठीक है, वो अपना cibil score इंप्रूव करना चाहते हैं तो वो कैसे करेंगे, या वो अपना cibil score बनाना चाहते हैं वो कैसे करेंगे। तो इस क्रेडिट कार्ड की वजह से, ठीक है, हमारा cibil score, नया cibil score भी बनता है और हमारा cibil score 300-400 है वो भी इंप्रूव होता है। अब इस क्रेडिट कार्ड को बनवाने के लिए इसका लिंक मिलेगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में। उससे पहले इसके बेनिफिट के बारे में डाल लें तो ये जो क्रेडिट कार्ड बनेगा ना दोस्तों, तो ऑलरेडी यहाँ पर मेंशन है कि ये एफडी के ऊपर बनता है। आपको एक एफडी करनी पड़ेगी, उस एफडी के बेस पर आपका क्रेडिट कार्ड बनेगा और जो भी आप एफडी बनाएंगे वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा आपकी जो सेफ एंड सिक्योर रहेगी। इस क्रेडिट कार्ड को बनवाने के बाद आप अपने मोबाइल का जब भी रिचार्ज करेंगे, ठीक है, ये आपका जो cibil score है ना उसको हमेशा बरकरार रखेगा 750 से ज़्यादा। मतलब आपका cibil score कहीं भी आ गया, भाई लोन वाली कंपनी ने तो ख़राब कर दिया, ठीक है, पर ये ये जो क्रेडिट कार्ड है आपके cibil score को उठा उठा के ले जाएगा टॉप पर। आपका cibil score का होगा 750 प्लस, और आप जो भी एफडी करेंगे आपको सात परसेंट का ब्याज मिलेगा, ठीक है। और इसके साथ साथ हमेशा आपकी जो क्रेडिट हिस्ट्री है वो टाइम टू टाइम इंप्रूव हो गई। और हम हमें काम क्या करना है, सिर्फ हमें अपना मोबाइल रिचार्ज करना है।
और साथ में आपको यहाँ पर बहुत सारे ब्रांड से 10% का रिवॉर्ड भी मिलेगा अगर आप इस क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करेंगे। तो सबसे पहले देख लें, और ये जो क्रेडिट कार्ड है मैं इसी के बारे में क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ये क्रेडिट कार्ड आपके सिबिल स्कोर को इंप्रूव करने के लिए ही बनाया गया है। तो यहाँ पर आप देखेंगे भी बिल्ड योर credit score, आपके सिबिल स्कोर क्रेडिट स्कोर को बनाने के लिए इसका यूज करना है। एफडी सिक्योर रहेगी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा। जब आप पहली बार इस क्रेडिट कार्ड को बनवाएंगे तो आपको पाँच सौ रुपये का अमेजोन वाउचर मिलेगा। इसके साथ साथ आप टॉप ब्रांड पर, ठीक है, खरीदारी करके, शॉपिंग करके इक्कीस हज़ार से ज़्यादा रुपए कमा सकते हैं और आपको तीन महीने के लिए डिज्नी हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन फ्री मिलेगा। इसके साथ साथ आपको डिस्काउंट मिलेगा फ्लाइट टिकट पर, बस की टिकट पर, अगर आप दोस्तों इससे जो है टिकट वगैरह जो है खरीदते हैं। इसके साथ साथ आपको सात परसेंट का ब्याज मिलेगा। और देखो अमेजोन, फ्लिपकार्ट, इसके साथ साथ बहुत सारी ब्रांड पर आप जो है खरीदारी करते हो दस परसेंट तक का रिवॉर्ड मिलेगा। लाइफ टाइम फ्री रहने वाला है, ठीक है। कोई भी आपसे जो है कभी भी इस क्रेडिट कार्ड के बदले कोई भी चार्ज आपसे नहीं लिया जाएगा। नो रिन्यूअल फीस है, नो हिडन चार्ज है। और देखो यहाँ पर नो क्रेडिट स्कोर रिक्वायर, कोई सिविल स्कोर की जरूरत नहीं इस क्रेडिट इसको बनवाने के लिए। नो इनकम प्रूफ, कोई इनकम प्रूफ देने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड को बनवाने के लिए आपकी एज होनी चाहिए अट्ठारह प्लस, बस आपकी एज अट्ठारह साल होनी चाहिए। आप कोई भी हैं, ठीक है, salaried, self employ, house wife, student, कोई भी हैं, इस क्रेडिट कार्ड को बनवा सकते हो। पैन कार्ड, आधार कार्ड, अट्ठारह साल एज, और आपके पास कम से कम पाँच हज़ार रुपये होने चाहिए, क्योंकि इसके लिए पाँच हज़ार रुपये की आपको एफडी करनी पड़ेगी। और जैसे ही आप पाँच हज़ार की एफडी करेंगे ये क्रेडिट कार्ड आपका बन जाएगा। भाई पाँच हज़ार रुपये कुछ नहीं होते हैं, कुछ इसलिए नहीं होते हैं, मान लो आपको लोन लेना है, आपका सिबिल स्कोर डाउन है, आप किसी कंपनी पर जाकर लोन के लिए अप्लाई करते हैं तो भाई सिविल स्कोर जिनका डाउन होता है उनको बहुत ज़्यादा महंगा लोन मिलता है। एक तो प्रोसेसिंग फीस ज़्यादा चार्ज की जाती है, साथ में उनसे ब्याज भी ज़्यादा लिया जाता है। तो अगर आपने पाँच हज़ार रुपये यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर दिए और एक बार आपका सिविल स्कोर बन गया और टॉप पर चला गया तो आप इस क्रेडिट कार्ड को कभी भी बंद कर सकते हो। ऑप्शन होता है क्लोज एफडी। जैसे ही आप क्लोज एफडी पर क्लिक करोगे, आपने जो पाँच हज़ार रुपये की एफडी की है आपकी एफडी बंद हो जाएगी और पैसा आपका सेविंग अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। तो भाई मैं आपको बता दूं, आप अपने मोबाइल का रिचार्ज कर लो इस क्रेडिट कार्ड की मदद से। इस क्रेडिट कार्ड का जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट्स बॉक्स में मिल जाएगा। और उसके बाद दोस्तों आप जो है अपने सिबिल स्कोर बढ़ा सकते हो। आप अपना रिचार्ज करो, अपने परिवार का रिचार्ज करो, किसी का भी रिचार्ज करो, समझ रहे हो, पैसे हैं या नहीं है, पेमेंट तो आपको एक महीने के बाद करनी है। और गारंटी देता हूं अगर आप मेरे तरह यूज करोगे तो मेरा सिबिल स्कोर जो 700 प्लस रहता है, 750 से ज़्यादा रहता है, और जितनी चाहे इंक्वायरी लग जाए फर्क नहीं पड़ता। उसकी यही वजह है क्योंकि इस क्रेडिट कार्ड से मैं अपने मोबाइल का रिचार्ज करता हूं और रिचार्ज करने के बाद मेरा जो सिबिल स्कोर है वो इंप्रूव होता है। भाई यही सीक्रेट वो तरीका था जो आज तक आपको किसी ने नहीं बताया, इस तरीके के बारे में आपको बता रहा हूं। तो मोबाइल का रिचार्ज करो और अपना सिबिल स्कोर इंप्रूव करो। आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।